Everyone, welcome to my channel. आज मैं आपको बताती हूँ कि जो ये क्रोशिया होता है ये बहुत ही कमाल की चीज़ है और ये सब जो हमने स्टिच बनाई है इस क्रोशिया का ही कमाल है। मैंने क्रोशिया का एक सेट मंगाया है अमेज़न से, तो उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल देती हूँ। आप चाहें, जो लोग चाहें तो उसको मंगा सकते हो। और जैसे फेस्टिवल होता है तो उसमें हमें ऑफ भी मिलता है। जब मैंने इसको मंगाया था तो मुझे चौदह परसेंट ऑफ मिला है, लेकिन आप जैसे अब क्रिसमस आने वाला है तो आप उसके टाइम पे उसको मंगा सकते हो। जिन लोगों को ज़रूरत है, जो काम करते हैं तो उनको ज़रूरत पड़ती ही है। तो आज हमने ये स्टिच बनाई है, इससे ये इसको हम चैन, ये चैन है और ये स्लिप नॉट हुई, ये सिंगल क्रोशिया हुआ, ये हाफ डबल क्रोशिया है, ये डबल क्रोशिया हुआ और ये ट्रिपल क्रोशिया। तो आज हम आपको इन स्टिच के बारे में बताएंगे कि इनको हम कैसे बनाते हैं और क्रोशिया भी मैं आपको दिखाऊंगी जो मैंने मंगाए हैं। तो पहले तो वीडियो को लाइक कर दें और जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरा चैनल सब्सक्राइब करके मेरे डाले हुए design देख सकते हैं, जिस पे मैं सिलाई और क्रोशिया के ही design बताती हूँ। तो आइए देखते हैं इसको हमने कैसे बनाना है। तो हम जितनी भी स्टिच हम बनाते हैं क्रोशिया में तो वो सब इस क्रोशिया का ही कमाल है। देखिए अब मैं आपको बताती हूँ कि इसमें हम चैन किसको बोलते हैं। ऐसे धागा डालेंगे, देखिए, और इसको हमने यहाँ पर अब एक बार धागा लपेटा, ऐसे निकाला, ऐसे धागा लपेटा, ऐसे निकाला, ये हुई चैन। इसको हम बोलेंगे चैन बनाना। तो बोलते हैं एक चैन बनाओ, दो चैन बनाओ, तो चैन हम इसी को बोलेंगे। और ये क्रोशिया में ही बनती है, सिलाई से हम चैन नहीं बना सकते, क्रोशिया से ही हम चैन बनाते हैं। तो आज मैं आपको बता रही हूँ क्रोशिया में जो स्टिच होती हैं तो कितनी तरह की होती हैं और किसको हम कैसे यूज करें। तो ये हो गई चैन, डबल धागा है इसलिए कहीं कहीं पर निकल जाता है। ये देखिए, ये चैन बनकर तैयार है। ये चैन बनकर तैयार है। चैन के बाद में हम एक स्टिच बनाते हैं, स्लिप नॉट जिसको हम बोलते हैं। तो उसके लिए भी हम पहले चैन बनाएंगे। ऐसे ही करके हमने चैन बनानी है। क्रोशिया में शुरुआत जब करते हैं तो चैन से ही शुरुआत होती है। जैसे सिलाई में हम लोग फंदे डालकर शुरुआत करते हैं तो क्रोशिया में हमने स्टार्टिंग में चैन बनाते हैं। तो ऐसे करके हमने चैन बनाई।
देखिए चैन बनाने के बाद में हम यहाँ पर सिर्फ एक चैन स्किप करेंगे और इस चैन के अंदर हम क्रोशिया डालेंगे और इसको हमने इसके साथ निकाल देना है। तो ये हुई स्लिप नॉट, इसको हम बोलेंगे स्लिप नॉट। हर एक चैन के अंदर एक एक बार क्रोशिया डालते हुए हम इसको इसमें से निकाल लेंगे और ये बन जाएगी स्लिप नॉट। अब हम बनाएंगे सिंगल क्रोशिया, तो उसके लिए भी हम सबसे पहले चैन ही बनाएंगे। चैन बनाने के बाद ही हम आपको बताते हैं कि हमने सिंगल क्रोशिया किसे बोलते हैं। जो बनाने वाले हैं वो सब जानते हैं, लेकिन जो बिगनर हैं उनके लिए मैं ये बता रही हूँ। अभी मेरी एक सब्सक्राइबर हैं तो वो बार-बार सिंगल क्रोशिया जैसे बना रहे थे तो उसको बार-बार पूछ रही थी कि अच्छा ये है सिंगल क्रोशिया। वो फिर से पता नहीं शायद उनको याद नहीं आ रहा था या ध्यान नहीं रख पा रही थी, इस वजह से मैंने फिर उन्होंने मुझसे बोला कि मैम आप इस पे वीडियो बनाएं। तो मैंने कहा ठीक है, मैं इस पे वीडियो बना देती हूँ। और ये वीडियो इसीलिए बनाई जा रही है ताकि सब लोगों को जो क्रोशिया से काम करने वाले हैं उनको इस चीज़ की नॉलेज मिल जाए, किसको हम सिंगल क्रोशिया बोलते हैं, किसको डबल बोलते हैं, कहाँ पर चैन है। तो ये देखिए यहाँ पर हमने इस वाली इस फर्स्ट वाली चैन को स्किप करेंगे और सेकंड वाली चैन में क्रोशिया डालेंगे और ऐसे निकालेंगे हम इसको, इसको हमने ये करना है। तो ये हुआ हमारा सिंगल क्रोशिया, इसको हम सिंगल क्रोशिया बोलेंगे। हर एक चैन के अंदर डालते हुए हमने क्रोशिया डालना है, इसको निकालना है और फिर हम इसको इसमें से निकाल देंगे। जब हमारे पास में दो स्टिच हो जाती हैं तो इनको दोनों को हमने निकाल देना है और ये सिंगल क्रोशिया ही कहलाता है। ये देखिए ये सिंगल क्रोशिया हमने बता दिया है। अब इसके बाद में हम आपको बताएंगे डबल क्रोशिया। डबल क्रोशिया बनाने के लिए भी हमने पहले चैन ही बनानी है। चैन बनाने के बाद में क्रोशिया के ऊपर से ऐसे धागा लपेटेंगे और दो चैन हमने यहाँ पर स्किप करनी है, तीसरी चैन के अंदर क्रोशिया डालेंगे और यहाँ पर हमारे पास में देखिए तीन स्टिच हैं, इसमें से हमने दो को निकाल देना है, फिर दो बची हैं, इनको भी दो को निकाल देना है। तो ये हो गया हमारे पास में डबल क्रोशिया, जिसको हम डबल क्रोशिया बोलते हैं। दो बारी इसको निकालेंगे, फिर दो बार इसको निकालेंगे। ये देखिए ये दो करके निकालेंगे और फिर दो हमारे पास में बचते हैं, उनको भी हम दो बार निकाल देंगे। ये हो गया डबल क्रोशिया।
ये हुआ डबल क्रोशिया। अब डबल क्रोशिया के बाद में बनाते हैं हम half double crochet. Half double crochet में भी हमने पहले चैन बनाई है। चैन बनाने के बाद में ये देखिए यहाँ से दो तीन चैन हम स्किप करेंगे और इस चैन के अंदर हमने क्रोशिया डालना है और तीनों को हमने एक साथ निकाल देना है। तो ये हुआ हाफ डबल क्रोशिया। इसको हमने ऐसे करके बनाना है। ये हुआ हाफ डबल क्रोशिया। अब हम एक स्टिच और बनाते हैं जिसको हम बोलते हैं ट्रिपल क्रोशिया। तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ। उसके लिए भी हमने सबसे पहले चैन बनानी है। इसके लिए भी हमने पहले चैन बना ली है। देखिए अब हम यहाँ पर तीन चैन हमने स्किप करनी है और इस चैन के अंदर हमने क्रोशिया डालकर इसको बनाना है। तो एक चैन हम ऐसे ही बना लेते हैं। अब देखिए ये क्रोशिया के ऊपर से हमने दो बार धागा लपेटना है और इस चैन के अंदर हम धागा डालेंगे और दो दो करके हमने इसको निकालना है। एक, दो, तीन, इसलिए इसको हम बोलेंगे ट्रिपल क्रोशिया। दो बार धागा लपेटेंगे और दो दो करके हमने इसको तीन बार निकालना है। ये हुआ हमारा ट्रिपल क्रोशिया। ये हुआ हमारा ट्रिपल क्रोशिया। और क्रोशिया की स्टिच हम आपको बताते रहते हैं जब जब हम design बनाते हैं। तो आज इतना ही, और ये सब इस क्रोशिया का कमाल है। इस क्रोशिया के बारे में मैं आपको बताती हूँ जो मैंने क्रोशिया का पूरा सेट मंगाया है। आप लोगों को ज़रूरत होगी या आप लोग चाहते हैं तो आप भी इसको परचेज कर सकते हैं। मैंने अमेज़न से इसको मंगाया है और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। तो आइए देखते हैं हमने क्रोशिए कितनी तरह के और कितने नंबर नंबर के अलग-अलग नंबर के क्रोशिए हमने मंगाए हैं, तो ये भी आप देखिएगा। हम आपको दिखाएंगे ये क्रोशिया। ये देखिए, ये मैंने क्रोशिए मंगाए हैं। तो आप में से काफ़ी लोग पूछते हैं कि आपने ये किस नंबर से बनाया है। तो इसमें अलग-अलग साइज़ के क्रोशिए हैं। ये देखिए आप, इसमें जो बारीक ऊन होती है उसके लिए हम बारीक क्रोशिया यूज़ करते हैं और जो मोटी ऊन होती है उसके लिए हम मोटा क्रोशिया यूज़ करते हैं। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि घर में नहीं थे मेरे पास में, और जो जिससे मैं काम करती थी तो पहले मैंने ये वाले क्रोशिया मंगाया हुआ था, तो ये यहाँ से निकल जा रहा था, लूज हो रहा था, फिर थोड़ा सा ये यहाँ से ऐसे करके हिलता भी था। फिर मैंने इनको अमेज़न से मंगाया है, तो ये लकड़ी के क्रोशिया आए हैं, लेकिन बहुत ही अच्छे हैं, बहुत मजबूत हैं।
ये देखिए मैं निकाल कर आपको दिखाती हूँ, इसमें सभी साइज के क्रोशिया हैं। तो ये देखिए ये मोटा क्रोशिया है और सेवन पॉइंट ज़ीरो एम एम का ये क्रोशिया है और सबसे ज़्यादा जो इसके अंदर सबसे मोटा है तो ये वाला है। और इसका हम यूज जो करते हैं, जो हमारी चुन्नियाँ होती हैं, चुन्नियाँ ये साड़ी, उससे हम जो डोरमेट वगैरह बनाते हैं तो उसमें ये काम आता है। थोड़ा सा इसमें कुछ लगा हुआ है। आप लोग इसका जो लिंक है तो वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, अगर आप लोगों में से कोई मंगाना चाहेंगे तो आप इसको वहां से मंगा सकते हो। और इन चीज़ों पे जो है ऑफ़र चलते रहते हैं। जब मैंने इसको मंगाया था तो चौदह परसेंट ऑफ था वहाँ उस टाइम पे, लेकिन आगे पीछे होता रहता है और फेस्टिवल के करीब अगर आप इसको मंगाएंगे तो आपको और अच्छा इसमें मुनाफा मिल सकता है। तो ये देखिए आप इसको मंगा के रख सकते हैं, बहुत अच्छे से इसको बैग के अंदर है, खोएगा भी नहीं और आप जब चाहें जब इसको यूज़ कर सकते हैं।